चलिए आज की क्लास का सुरुवात करते हैं हम लोग देखें है 2014 में सामान हिंदी में पेपर 2 में जो कुछे गया है उसको देखेंगे इसके बाद जो निक्स्ट होगा तो 2014 वाला एक्जाम 2015 में हुआ था 2015 वाला एक्जाम 2016 में हुआ था 2016 को देखेंगे तो यह हमारा टेलिग्राम चैनल है इसको आप डाइट इसकान कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है वहां से आपको पीडिएफ क्लास की इनफॉर्मेसिन निल जाएगी आप उसको जॉइन कर सकते हैं यह हमारा इंस्ट्राग्राम आड़ी है अगर कुश्चन की बात करें तो इन कुश्चन में सबसे पहले दो और तेरा में जो कुश्चन आया था उसमें विसेसर सा सुरुवात किया था इसमें पूछा है सबसे पहले पूछा है तो दिवाग से संब्दित कुश्चन पूछा है एक ध्यान रखने की बात है कि जितन प्रैक्टिस किजिए पहले कुश्चन की बात करें पहले कुश्चन पुच जाए कि निम्लिक्त वाक्य में सुध्वाक के है मेरे घर के पास एक हलवाई की दुकान है तो आप बताईए इसमें कौन सा ऐसा वाक है इन चारों मेसेज जो सुध्वाई तो आप देखेंगे कि इसमें अगर देखेंगे ऑप्सन एक तो गलत है ऑप्सन देखेंगे वो भी गलत है मेरे घर के पास एक हलवाई की दुकान स्थित है ये भी गलत है मेरे घर के पास एक हलवाई की दुकान है हलवाई की एक दुकान है ठीक है हलवाई की क्या है एक दुकान इसमें option डी जो है सही है question number two की बात में पुछा निमलिकित वाक्यों में सुद वाक्य है स्रिकृष्ट अनेको नाम है यह गलत हो जाएगा भगवान स्रिकृष्ट के अनेको नाम का उलेक मिलता यह भी गलत है भगवान स्रिकृष्ट के अनेको नामों से पुकार आ जाता है option D देखिए स्रिकृष्ट के अनेक नाम है इसमें देखेंगे इसमें यही option जो है पुर्ता सही है भगवान स्रीकृष्ण के अनेक नाम है क्या है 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 ठीक है अनेक नाम है इसमें ऑप्सण डी सही हो जाएगा कुछ नमबर टू की बात करें देखिए ज्यादा एक्सक्राइशन दे नहीं सकते अगर हम दे भी देंगे कि किसी में संग्या और किसे में कुछ वर्तनी असुद्ध है या फिर कुछ ऐसा है तो आप तब भी नहीं समझ पाएंगे तो जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको समझ में आएगा तो इसे चीजों को सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस पर मत्या करती हैं तो अप्री मिन आती हैं देखो फूल पर और बहुंड poorly कुछ सिर्फ देखो फूलों अप्र भोड़ेफ़ पिदृट कर देंछे और सिर्फ कarna अंगे ओंस्छ लिए प्राकार देखेंगे इसमें जो हो जाएगा इसमें आपसंद सी जो हो जाएगा बाकि सारे option जो हैं गलत है कुछ नमर 5 की बात करें इसमें पूछा है शुद्ध वाक में सुद्ध संयुक्त वाक का उधाड़ा है option 1 मैं परिच्छा देने के लिए इलाहबाद जा रहा हूं तो इसमें संयुक्त वाक थाइग नहीं मैं मुझे परिच्छा देनी आता मैं दिल्ली जा रहा हूं यह भी नहीं सही है मुझे परिच्छा देनी है और मैं गोरखपुर जा रहा हूं मैं वारार से जा रहा हूं क्योंकि मुझे परिच्छा देनी है इसमें डीबी नहीं सही है इसमें option c जो है वो पूर्टा सही है यानि मुझे परिच्छा देनी है और संयुक देखेंगे और मैं गोरकपुर जा रहा हूं ठीक है कि निमलिखित में सुध्वर्तनी वाला सब्द है इसमें आपको बताना है कि कलेश क्लेश क्लेश यानि बड़ा सा क्लेश छोटा सा इसमें बताना है कौन सा जो है सही है एक सिकंड कटाएं देजिए प्रूब्स यानि देख देखर क्लेश प्रूब्स रड़ा रहा है हाँ तो इसमें हम लोग बात कर रहे थे कुछिशन नमर शिक्स में इसने पुछा निम लिखित में से सुध्ध वरतनी वाला सब्ध है यानि आपको बताना इन चारों में से कौन सा सुध्ध रूप से लिखा गया है कमें से पडरेंगे तो ऐस दो इससे ही को बड़ा सा है उसने अंतर कर सकते हैं इसमें कौन सा स्थ रूप से लिखा गया है इसमें आप दिखेंगे जो क्लेस लिखा जाता है वह आधा का लाला पेग मंत्रा बड़ा शा लिखा जाता है ना कि छोटा शा ये वाला विशा भी ने लिखा जाता है ठीक है पड़ेंगे तो सब इसा यहां देखेंगे लिखा जाएगा वह आप या तो छोटे सा में इसमें छोटा सा दिया गया है लेकिन होगा बड़ा सा वड़ा सा होगा अधर रहोगा गाह होगा होगा जब की मांतरा होग तो इसमें ओन्प उस स श्री है ठीक है यह सच्छ तो अच्छ rồi है लेकिन आप देखेंगे गार है YouTube इसमें आप देखेंगे चाहर प्लस जो है अब इसमें शाहर और रा करेंगों से बंटा ठीक है जब कि यहां पर सिंगर वो देखेंगे इसमें शाहर और री के सईयौन से बनता है इस प्रकार देखेंगे इसमें जो हो जाएगा option D जो सई हो जाएगा ठीक है नमबर 8 की बात कैसे पुछा निमलिकित में सुद्ध वर्तनी वाला सब्ध है यानि इसमें जो चारो उज्वल लिखे गए हैं वो उसमें सुद्धतम कौन सा लिखा गया है आपको बताना है वे ज्युवल जो है सुद्धतम फर्व में कैसे लिखा जाता इन चारों में से आपको बताना है है आप देखेंगे व्यस्वत का आर्ष जो होता है वसी छ होता ら देखेंगे और फ़िंज्वकि़ा कहीरत वाल्य एक वह शुद्ध होता है कि बहराल जिसका संदिभी आधाजा फिर आधाजा वा ल जिस प्रकार जो है उज्वल जो है ऑप्शन बीच में सही है पुशन नम्बर 9 की बात करें 9 में क्या पूचा है 9 पूचा है निमलिखित में से सुद्ध वर्तनी वाला सद्ध इसमें भी आप देखेंगे इसमें आप देखेंगे बहुत सारे माना गया है तो हम बभी जो है उप संब्समें सही मानेंगे सुद्ध वर्त क toughest में आप देखें और cell hm कवित्री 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 आप बसने बताइए कौन सा सब्द जो है सही है तो आप देखे कवित्री मतलब क्या होता है कवित्री पड़िक मांत्रा रहेगे इसमें मांत्रा इसमें ओप्सन ए जो है सही है कवित्री मतलब महिरा जो कभी है तो इस प्रकार देखेंगे इसमें जो है कवित्री सही है निक्स्ट आप देखेंगे इसने पूछ कनिष्ठा और मध्धिमा के बीच अंगली को कहते है देखे ये अंग उठा हो गया ठीक मान लेजिए ये एक अंगली हो गई इसके बाद बीच वाली अंगली हो गई फिर किनारे वाली अंगली हो गई फिर छोटी वाली अंगली हो गई इसने पूछा है कनिष्ठा और मध्यमा के बीच इस अंगली को क्या कहते हैं इस अंगली से हम लोग चंदन लगाते हैं इस अंगली क्या कहते हैं अनामिका कहते हैं इसे क्या कहते है अनुक्ष्ठा कहते है इसे तरजनी कहते है इसे मध्यमा इसे अनामिका इसे कनिश्ट कहते है किस प्रकारिसिक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् बान दी हो उसे कहते हैं दमाद दाम दमाद इदर दामोदर जिसके पेट में रस्सी बान दी गई हो उसे क्या कहते हैं दामोदर ठीक है तो इसमें क्या साई हो जाएगा option D ठीक है नेक्स कुश्चन की बात करें नेक्स कुश्चन में पूछा है कि पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांस के लिए एक सब्द है अनुचर, अनुगामी, अनुवर्ती, अनुगमनी है तो आप बताई पीछे पीछे चलने वाले के लिए एक सब्द है उसमें क्या साई है तो पीछे पीछे चलने वालों के लिए क्या यूज करते हैं हम लोग हम लोग कहते हैं पीछे पीछे चलने वाले वाले क्या कर अनुगामी है अन्सरार कर रहा हैं जिसकी कोई कीमत नहुजा के थोड़ा नपजन करने वाला वाक्याम्स के लिए उपक्त सब्द है मितबयाई मितब्य कैसे कहते हैं कम खर्च करने वालों क्या कहते हैं मितब्य कहते हैं मितब्य नहीं होगा मितहारी मितहारी मितहारिन तो आपको बताना है कि थोड़ा नपा तुला भोजन करने वालों क्या कहते हैं मितहारी कहते हैं इसमें option C से हो जाएगा गुरू के समीब रहकर अध्यन करने वाला शिष्य, विद्यार्थी, आश्रमवासी, अन्तेवासी गुरू के समीब जो है रहकर अध्यन करने वाले को क्या कहते हैं इसका answer दीजिए इसका परियवासी आएग देखेंगे तो अन्तेवासी होगा अन्तेवासी का जो परियवासी होगा वो शिष्य होगा ठीक है इसमें क्या हो जाएगा अन्तेवाशी पुश्र नमबर 17 में देखे इसमें क्या पूचा जिसके हिर्दय पर आघात हुआ हो, वाक्याहन के लिए उप्यूक्ष्ण अध मरमहुत कि दोनों तो वाक के एक ही है बस इसमें है छोटा उखमांतरा है, इसमें बड़ा उखमांतis तौ Divine हो इसके हिर्दय पर आघात हुआ हुँ वाक्यांस के लिए coping सब्द बताना है तो महत्त कहते हैं और जिसके हिर्दय पर अगर आघात हुआ हुआ हम उसके Learning सब्ध sellers क्रिकर त्प्योंबर 18 की बात करें एटीन में क्या पूछा है दोस्तों एटीन का अंसर दीजिए इसे पूछा जो अपने पत से हटाया गया हो उसके लिए उप्युक्त सब्द को क्या कहते है पदब्रस्ट पदावनत पदानुगत पद्चुत चलिए बताईए क्या कहते है उसे जो अपने पत से हटाया गया हो पदब्रष्ट तो नहीं कहते हैं ठीक है अपने पड़ से हट गया हो पदब्रष्ट पदानुगत भी नहीं कहते हैं पच्छुत कहा जाता है यानि उसे क्या कहा है अपने पड़ से हटाया गया है option D question number 19 की बात कर से पुचा है जिसे किसी वस्तु की इस्प्रिह ना हो इस्प्रिह मतलब क्या कहते है इस्प्रिह का अगर आपको मतलब समझना हो इच्छा कामना ठीक है तो इसे इस्प्रिह का मतलब यानि जिसे किसी वस्त की कामना ना हो उसके लिए उप्युक्त वस्त क्या है उप्युक्त सब्द क्या है निस्प्रिह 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 कि बादा सिंद्र बैंका जिसकी पूर्व से कोई आसा ना हो quindi आप करेंस के ऱभगाम प्रत्याशित आप कान सा जो है सबसे उपयुक्त है जिसकी पूर्व से कोई आसान ना हो सके कि उसे कहते है आप प्रत्याशित बड़ा शावाला है ठीक है कैसे नमर्टी पूच है मखी सब्द का तत्सम रूप है यानि मखी तद्भव है उससे जो है संस्कृित में जो है तत्सम रूप में क्या कहते हैं तो तो सब्चछी काुषि का कहते हैं हो पर पर कि बलता है कि वह क्या है इसाद का है तत्प्र J Strappy नहीं के यह प्रका को से पूछ ना अब टॉंटी ट्री की पासके से पूछ पोलास हुलास सब्द का तत्सम रूप यानि हुलास जो है क्या है तत्भो है हुलास का तत्भो जिससे उल्लास कहते हैं इसका जो है तत्भो क्या होगा तत्सम क्या होगा उल्लास होगा कुछ नमर्ट 24 नारियल सब्द का तत्सम रूप क्या होगा नारिकेल, नारिकेली, नारिकेल या नरिकेल आपको बताना है कि नारियल का जो है तत्सम रूप क्या होगा तो नारियल का दोस्तों तत्सम रूप की बात करें तो नारिकेल जो है यह क्या है इसका तत्सम रूप है सब्द का तत्सम रूप क्या है तो शिंग सब्द का तत्सम रूप होगा इसमें जो होगा ये इसका तत्सम रूप होगा कुछा नमर्ट 26 की बात करें से निम्लिकित में कौन सा जब्द तत्भो नहीं है तो आप देखेंगे क्या है कि का तत्सम है अगर इसका तत्भो क्या होगा इसका तत्भो होगा सांच इसमें ऑप्सन बी साही हो जाएगा कुछा नमर्ट 27 में देखें क्या पूछा है एकल सब्द का तत्भो रूप है अकल अकिल अकेला उप्यक्त मसे कोई नहीं के लिए एंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और साथे साथ अगर आपको पसंद आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूट कीजिएगा ताकि हमको भी मोटीवेशन मिलतर है ऐसे वीडियो अपके लिए लाड़ने का तो अगर बात करें एकल सब्द का तत् अकेला होगा ठीक है कुशन में 28 करपट सब्द का तत्भा रूप करपट क्या है तत्सम रूप है और करपट का मतलब क्या होता है कपड़ा तो कपड़ा इसका हो जाएगा तत्भा रूप ठीक है 29 की बात करें कैवर्थ सब्द का तत्भा रूप क्या है मला केवर्थ नाव केवल तो आपको बताना है कैवर्द सब्द का तद्भवठ क्या है संस्क्रिट इसे हिंदी में क्या कहते है कैवर्द को जो है केवट नाम सा जानते जो試 का ज़ेगा कीवट question number 30 में देखिए इसमें पूछा गृध्ध गृध्ध सब्ध का तद्भो रूप गृध्ध क्या है संस्क्रिट सब्ध है इसका मतलब क्या होता है जिसे आप वल्चर कहते हैं इंगलिस में और हिंदी में क्या कहते हैं गिध्ध कहते हैं इसमें तद्भो क्या होगा और इसका जो है तद्भो रूप में पूछा है घुदला सब्ध में विशेषड है स्थिक्ष्ष्य नहीं कर दोदुला सब्द क्या है रंग बोधक विशेशड है और ये रंग बोधक विशेशड जो है आता है गुडवाचक विशेशड के अंतर गद्प ठीक है गुडवाचक विशेषड के अंतरक इसमें जो है ऑप्सन भी सही हो जाएगा ऑप्सन नमर थर्डी टूम पुछा है तरीखा सब्द में विशेषड है करना वाचक गुडवाचक समदाय वाचक क्रम वाचक तो सषरीखा सब्द में आपको बताना है विशेषड तो से पहले सब्द का अर्थ क्या होता है सब्द का अर्थ होता है गुडवाचक विशेषड है अगर आपको उसका अर्थ पता आप बता ले जाएंगे कुछ रमर धर्डी री की बात करेसे हैं वह नहीं आया बाकिमें वह काउन से सद्त है आप देखेंगे वह क्या है वह विशसद्ट संग्या जो है संग्या का सर्मिणक विशेश्द है सब्ढ dopp कर देखेंगे वह नियात देखेंगे क्या हो जाएगा सॉर्मनामिक विशेषड ठीक है? question number 34 पूछा तीसरा सब्द में विशेषड है पूढ़ बोधक विशेषड आवरित्ती वाचक विशेषड गढणा वाचक विशेषड क्रम वाचक विशेषड तो बताएंगे तीसरा सब्द में विशेषड है एंसर बताएंगे तो इसमें देखेंगे जो सही होगा कीशा सब्द में विशेषड होगा क्रम वाचक विशेषड तीक है और निश्चि संख्या वासक विशेषड तो इसमें देखेंगे चौथाइस सब्द में विशेषड है आवरित्ती वाचक विशेषड गढणा वाचक आपको बताना चौथाई सब्द में कौन सा विशिसर्ड है इसके पहले वारे लेक्षन जब 2013 का कुशन सॉल्व करवाया था तो उसमें हमने पूरा विशिसर्ड के टाइप और वो सब सारी चीज़े दी थी अगर आपने उसको पढ़ा होगा तो इसका एंसवर जो है आप चौथाई सब्द में आप देखेंगे तो वहां पर आवरिति वाचक विशिसर्ड है ठीक है कुशन 36 ने पूछा है विशिसर्ड जिस संग्या की विशिस्ता बताता उसे क्या कहते हैं तो यह जो है विशिष्ट की परिभासा है अब जब आप स्टार्टिंग में 13 में विशिष्ट जो है जिस संग्या की विशिष्ट बता उसे क्या कहते हैं विशिष्ट कहते हैं यह चीज आपको ध्यान अक नहीं है अड़ी जेवन में बात करें तो उसमें पूछा निमलिखित में कौन सब्द विशिष्ट है आसीन मधूर अगनी कर्मट तो आशीन का जो विशेष होगा वो होगा आसन मधूर का विशेष होगा मधूर कर्मट का विशेष होगा कर्म ठीखे और इसमें जो है अगनी जो है यह क्या है खुद और विशेष्ट है पूछा थंडा पानी थंडा पैदा करता है इस सवाक में कौन सा विशेश है आप देखेंगे पानी थंडा क्या है थंडा तो पानी की विशेशता बता रहा है पानी कैसा है थंडा है और पानी जो है वो क्या है विशेश है यानि जिसकी विशेशता बता रहा है वो क्या है प यहां तक अनुषान्शीत की बात है उश का जो है विशेशर होगा अगर आपसे विशेशर पूछए यह खुद विशेश्चे है इसकी अनुषइसा होगा ठीक है अपमानित क्या च्वाप्सेश का जो हो जागा अपमान अंय शर्षक्ति क्या है इसमें जो है विशेश है इसका विशेश बैप सब्सक्राइख कौन तो आप देखेंगे विशाद का जो है विशाद क्या है कि इसका विशेषड क्या होगा इसका विशेषड होगा विश्ड ठीक है और पॉस्टिक जो है क्या है पॉस्टिक जो है विशेषड है इसका जो विशेषड होगा पुस्टी होगा और इसके लाब पाठ खी जो है इसका जो विशेष होगा होगा टिक थर्दन होगा क्या सब्द गोड़ा का पर traveling नहीं थी तो गोड़ा क्या कहते है अश्व कहते हैं like या तक शारडुल का बात है की सिंग का पर्यावाची यानि शेर का परियावाची है, शेर को क्या कहते हैं, शारदुल कहते हैं, और वनराज कहते हैं, व्रिगराज कहते हैं, व्यागर कहते हैं, पंचमुक कहते हैं, मुगेंद कहते हैं, केशरी, ठीक है, तो यह सब जो है, शारदुल क्या है, शारदुल जो है, शेर का परियावा तुसमी, अंगना, कामनी, ठीक है, यह सब सुंदरी करी होता है, मक्षली का परियावाची क्या होता है, मक्षली का परियावाची मीन होता है, मले होता है, जल जीवन होता है, शफरी होता है, मकर होता है, लक्षमी के लिए कौन सा परियावाची होता है, लक्षमी को क्या कहते लेकिन अगाध तुरंग अभी आया ये रिपीट हुआ है इसके पर देखें तुरंग कहाँ पुचा गया था तुरंग यहाँ पर आया था तो आपने घोड़क परेवाची आपको पता होगा तो यह भी आंसर सही कर लेंगे तो इसमें तुरंक क्या है घोड़े का परेवाची कुछ नमर 44 की बात करें 44 में क्या पोचा है कौन सा सब्द दैत का परियावाची नहीं है राक्षस दानो भुसुर निसाचर नहीं है तो दैत को राक्षस भी कहते हैं दानो भी कहते हैं निसाचर भी कहते हैं कि यहां तक भुशूर की बात है तो भुशूर किसे कहते हैं जो है राम lish का पर्यारा वाचिय को गया है त्वीटव कRO देखेंगे तो भुटप का पर्यारा वाची आपको बताना है रुक का पर्यारादा विट्प का परयावाची क्या होता है। बिछ प्रसून का परयावाची आप देखांगे। पुष्प going के किसे कएहangज को कहते हैं और रुक का परयावाची आप देखें के का होगा नट्र कोदी पुछा tweets सब्ध ब्रह्मा का परयावाची नहीं है कमलासन चतुरानन चतुरमुख चतुरभुज इसमें कमलासन भी ब्रह्मा का परया चतुरानन भी ब्रह्मा का चतुरमुख भी आप देखेंगे चार मुख होता है तो ब्रह्मा का परयाच जहां तक चतुरभुज की बात है तो चतु ओर खिक है मिन्स दामोदर अभी आयए था टामोदर कहते हैं यह सब्क्या है ुष्णू के परियावाची है विश्ञा नघ्रा कौन सा गर्मर का अंचरीख इलमुक मुलिंधि अब ब्रह मर्श जुर्वर्ण है उसका परियावाज सब्ग नहीं है तो इसमें देखेंगे भ्रहमर सब्द में जो पर्यावाची उसका होता है उसका क्या होता है शीलिमुक होता है भौरा होता है तीर होता है नाड़ी होता है लड़ाई होता है ठीक है कंगराम होता है मुर्ख बार युद्ध चक्चरीक यह सब क्या है भ्रहमर के पर्य और पर्यावाची य-किसार किया कहते हैं वत इंगा ठीक्र पतंगा किरिए फुन्गा यह सब जो है कि पुछा है कॉंसर सब इंद्र का परियावाची नहीं है पुरंदर शक्र गर्ण गड़ादीप माधवाथ इसमें देगा पुरंदर शक्र गड़ादीप गड़ादीप ये क्या है इंद्र शुर्पति ये सब क्या है इंद्र के परियावाची सब्द है विश्णु महेश ब्रह्मा गड़श किया था तो ब्रह्मा का करई उसके पहले में डिसकस किया था कुछना फिप्टीम है कौन सा सब्द DAS का परियावाची नहीं है इसमें दीखेंगे दाप सब्द का जो परियावाची नहीं है वह क्या है परिकर, keeping सब्द का सब्द का विलोम है अगम दूरुगम स्थावर चंचल तो जंगम सब्द का विलोम देखेंगे तो जंगम का विलोम होता है स्थावर ठीक है दूरुगम का क्या हो जाएगा आगम चंचल क्या हो जाएगा इस्थिर कुछ नमबर 52 में देखें 52 में क्या पूछा है 52 है स्रिष् का मतलब समझे सिष्टि का मतलब यहां से निर्माड से है तो निर्माड है तो उसका विलोम क्या हो जाएगा प्रलाए किसिप्त का मतलब क्या होता है प्रिय काम में चाहा हुआ ठीक है कुशन नमर 54 पुछा है साहचर का विलोम सब्द क्या है वैमना सवीन योग ठीक है आसायोग अलगाव ताहचर मतलब साथ में चलने वाला ठीक है तो उसका विलोम देखेंगे क्या हो जाएगा अलगाव ठीक है कुशन 55 में पूछा है विराट सब्द का विलोम क्या है व्रिहत व्रिहत चोटा पन चुद्र तो विराट मतलब बड़ा आकार होता तो इसका यह होगा नहीं ठीक है सेनॉनिम हो जाएंगे खोटा पन भी नहीं होता चुद्र होगा इसमें और यहां पर सुक्ष में लिखा हो स्प्रिस का विलोम क्या है ठीक है तो स्प्रिस से मतलब क्या होता है असपर्स करने होगा तो इसका विलोम आपको बताना है इसका विलोम सब देख क्या होगा मतलब आपको पाद चल गया असपर्स करने होगा तो इसका विलोम आपको बताना है कि इसका विलौम जो होगा मतलब होता है मूर्ख जो होगा कई इसका विलौम जो होगा दोस्तों उसका विलौम होगा यह ठीप पूचे क्योंकि तो आपको पता है अन्नाग पता सरवग लेकिन इसने पुचा मूर्ख और जो है आज्यानी का विलोम क्या होगा तो विग जो है इसके साब से ठीट पूचा है गौरो का सब्द का विलोम क्या है लागो लगुत्त मतलब समझे गौरो का अर्थ होता है जो है यानि गुर्ता का भाव जो इसका जो विलोम होगा वो होगा लागव का मतलब क्या होता है यह लगुता का भाव दिखाता है इसमें आप्टिन पुचा यह बहिरंग का विलोम सब्द है तरवांग अंतरंग चतुरंग अभ्यंग तो बता यह बहिरंग का विलोम सब्द क्या ह बाहिरंग मतलब बाहिरंग का विलोम सब्द हो जाएगा अंतरंग ठीक है तो इस प्रकार हमने सब्सक्राइब कर लिए अगर कोई कमी है तो कमेंट बाक्स में जरूर बताईगे उसको सब्सक्राइब करेंगे कुश्चन्स में अगर कोई आपको एंसर लग रहा है कि यह नहीं है आप कमेंट कर सकते हैं